नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके ऊपर किसी ने काला जादू तो नहीं कर दिया। हर व्यक्ति इस विषय पर बहुत सारी चर्चाएं करना चाहता है। अक्सर आपने भी लोगों को कहते हुए सुना होगा कि किसी ने काला जादू कर दिया है जिसकी वजह से हमारे काम नहीं बन रहे हैं। तो आज हम आपको यही बताएंगे कि ये सब चीजें क्या होती हैं। देखिए दोस्तों, काला जादू है या नहीं है इस बारे में बात हम नहीं करेंगे। हम बात करेंगे कि इससे छुटकारा पाने के उपाय क्या हैं। सबसे पहले आता है साइकोलॉजी। मानसिकता जैसे हमारी बन जाती है वैसा ही हमारे साथ घटित होता है। और ये बात रामायण में भी लिखी है कि जैसा सोचोगे वैसा पाओगे। तो इस बात का विशेष आप ध्यान रखें कि यदि आपने इस बात को लेकर अपने मन में विशेष धारणा बना ली है तो आपके साथ वैसा ही घटित होगा। तो सबसे पहले आप अपनी धारणा को पॉजिटिव करें। यदि आपने अपने मन में नेगेटिव धारणा बना ली तो आपके साथ जो नहीं भी हो रहा होगा तो उससे मिलता जुलता ही आपको सब कुछ लगेगा। दूसरा है शक और संदेह। अगर आपके मन में शक होता है कि वो कुछ करने वाला है या ये कुछ करने वाला है, दोस्तों अगर ऐसा होता तो फिर ईश्वर का क्या माजरा था, ईश्वर की क्या व्यवस्थाइक है। तो यही वो चीजें हैं जिन चीजों को हम अधिक सोचते हैं तो उसका एक बहुत बड़ा मतलब ये बन जाता है कि हम उन चीजों के अंदर उलझ जाते हैं। दोस्तों वास्तविकता में कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ ये बात उन पर जरूर लागू होती है जो ईश्वर का ध्यान नहीं करते। जो लोग सत्यवान हैं, ईश्वर का ध्यान करते हैं, उन लोगों को इन चीजों का आभास कभी नहीं होगा। चाहकर भी जाने अनजाने में कोई आपका अहित नहीं कर सकता। अगर सच है तो झूठ भी है, और ये जो काला जादू है ये झूठ का माया जाल है, और ये जाल बहुत ही खतरनाक है, और ये माया जाल सरल और सहज लोगों पर लागू नहीं होता। अगर आप काला जादू के प्रति अपने मन में भ्रांतियां बनाएंगे तो आप उलझ जाएंगे। तो दोस्तों इसका एक ही उपाय है कि आप अपने आप को हंसमुख बनाए रखें और ओम नमः शिवाय का जाप करते रहें। इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।